चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सेट है और क्लास टाइम में जरूर नोट कर लो। रोज शाम को चार बजे मैथ्स और रीजनिंग क्लासेस होते हैं, बहुत कम ही लोग लाइव होते हो। मैथ्स और रीजनिंग क्लासेस मिस मत करो, बहुत पछताओगे बाद में। एग्जाम जरूर क्लियर हो जाएगा अगर आप मैथ्स और रीजनिंग के देखते हो, चाहे वो एनटीपीसी का एग्जाम हो, Bihar SI मेंस हो, डीआरडीओ एमटीएस का हो, या फिर एसएससी का हो, या कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम हो, हर एक लेवल का वहाँ पे मैथ्स और रीजनिंग कराया जा रहा है। तो जरूर देखो क्लास चार बजे का टाइमिंग। और रात को नौ बजे जीके जीएस जो चल रहा है वो तो चलता ही है। जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन तुमको मिलते रहे। और फटाफट इस वीडियो को लाइक कर दो जितने लोग भी लाइव आ चुके हो, और इस वीडियो को शेयर कर दो वीडियो स्टार्ट होने से पहले। कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट हो तो नीचे जरूर कमेंट करना, उसको सॉल्व करने का पूरा कोशिश किया जाएगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, अभी तक टोटल अस्सी मेंबर हुए हैं, तो जल्दी से जल्दी इस चैनल को लिंक को शेयर कर दो और टेलीग्राम के लिंक को भी शेयर कर दो। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है। ज्वाइन करने के लिए आप नीचे का डिस्क्रिप्शन जो है वहाँ पे चेक करो, वहाँ पर लिंक मिल जाएगा, या फिर आप टेलीग्राम पर सूरज सर क्लास से टाइप करके सर्च कर सकते हो। चलो फटाफट बढ़ेंगे। जिनको व्हाट्सएप स्टडी ग्रुप ज्वाइन करना है ज्वाइन भी कर सकते हो। सबसे पहला क्वेश्चन लेंगे और सबसे पहला क्वेश्चन आज का आपका होमवर्क क्वेश्चन है। रोवर्स कप का संबंध किस खेल से स्थित है, संबंध है, तो इसको आपको फटाफट कमेंट करके बताना है। ये होमवर्क क्वेश्चन है। चलो दूसरा क्वेश्चन लेंगे, क्वेश्चन नंबर दो, फटाफट आपको बताना है उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? नॉर्थ पोल पे कौन थे? Right answer option number B, Robert Peary थे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने, गीत गोविंद ग्रंथ के लेखक कौन है? Right answer option number D, Jaydev है। क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने, पानीपत की तीसरी लड़ाई में कौन पराजित हुआ था? देखो टोटल फोर्टी MCQ है आज, और आज का वीडियो कट ऑफ है थर्टी टू, और लेकिन फोर्टी MCQ है, लेकिन मैं आपको इतना एक एक्स्ट्रा फैक्ट बताऊंगा जिससे हंड्रेड MCQ यहाँ से आपको बनते हैं और सारे के सारे एग्जाम में के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आंसर जरूर करना और वीडियो को लास्ट तक जरूर कर देखना, स्किप नहीं करना। पानीपत की तीसरी लड़ाई में कौन पराजित हुआ, कौन बताएगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मराठा पराजित हुए। किसके किसके बीच लड़ा गया ये भी पूछा जाता है। देखो पानीपत की बहुत सारी लड़ाइयाँ हुई हैं, लेकिन तीन लड़ाई जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला लड़ाई नोट कर लो, पानीपत के प्रथम युद्ध कब हुआ था? इक्कीस अप्रैल, डेट भी और सन भी याद रखना, इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। किसके किसके बीच हुआ ये? ये हो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछता है कि जीता कौन था, तो बाबर जीता था। दूसरी युद्ध जो थी पानीपत की, वो पांच नवंबर 1556 को हुआ था। ठीक है, किसके किसके बीच में हुआ था? ये बैरम खान और हेमू के बीच हुआ था। तो बैरम खान और हेमू के बीच में हुआ था। जीता कौन ये पूछा जाता है, तो कौन जीता? बैरम खान जीता था। तीसरी लड़ाई देख लो, नोट कर लो। तीसरी लड़ाई थी 14 जनवरी को 1761 में। किसके किसके बीच हुआ था? मराठा और अहमद शाह अब्दाली के बीच हुआ था। मराठा और अहमद शाह अब्दाली इनके बीच हुआ था। जीता कौन? अहमद शाह अब्दाली। हारे कौन? मराठा, जो कि अभी right answer option number B हो जाएगा। तो ये तीन पॉइंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, नोट कर लो। चलो अगला क्वेश्चन लेंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर फोर लेंगे हम लोग, फाइव हो गया। चलिए, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप किस नदी पर स्थित है? फटाफट आपको कमेंट करना है। Right answer option number B, Brahmaputra नदी पर स्थित है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अच्छा, एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है, माजुली नदी द्वीप, नोट करो, माजुली नदी द्वीप का कहाँ स्थित है? तो ये भारत में है, ठीक है, भारत में है। ये तो विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप किस नदी पर है? तो ये ब्रह्मपुत्र नदी पर है। और ये माजुली नदी द्वीप कहाँ पर स्थित है? भारत में कहाँ पे? असम में स्थित है। तो ये नोट कर लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर छह, किस देश ने पहला कृत्रिम उपग्रह लॉन्च किया, मतलब आर्टिफिशियल सैटेलाइट लॉन्च किया किस देश ने सबसे पहले? Right answer option number C हो जाएगा, रूस हो जाएगा। ठीक है। अच्छा, ये क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि ये जो कृत्रिम उपग्रह लॉन्च किया गया था सबसे पहले, उसका नाम क्या था? तो नाम भी नोट कर लो, स्पुतनिक वन था, स्पुतनिक वन। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अच्छा, अगर रूस ना देके आपके एग्जाम में अगर ऑप्शन में रूस ना देके यूएसएसआर भी दे दे तो भी आप टिक कर देना, क्योंकि रूस का पहले यही नाम था, नाम था। Question number seven, doctor of the east नामक प्रसिद्ध पुस्तक किसने लिखी थी? Right answer option number B, Benazir Bhutto ने लिखा था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, स्टेनलेस स्टील किसका मिश्र धातु होता है? Right answer option number E, उपयुक्त सभी, लोहा, क्रोमियम, कार्बन, निकेल। लोहा का सिंबल होता है Fe, क्रोमियम का Cr होता है, कार्बन का C होता है, निकेल का Ni होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर सबसे पूछ दे कि मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी या इलेक्ट्रॉन एफिनिटी वाला एलिमेंट कौन है, एफिनिटी वाला एलिमेंट कौन है, तो वो है आयरन। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन, संविधान संविधान में संशोधन किसके द्वारा किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
Right answer option number D, संसद के द्वारा संविधान में संशोधन किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर दस, कोबाल्ट सिक्सटी का प्रयोग किसी किस रोग के इलाज में किया जाता है? जो जो भी लाइव है वीडियो को लाइक जरूर कर देना और इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना। बस एक सेकंड लगेगा, फटाफट हाथ बढ़ा के लाइक कर दो ऊपर। Right answer option number C, cancer के यूज किया जाता है कोबाल्ट। कोबाल्ट का जो सिंबल होता है सीओ होता है। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, वायुमंडल में सबसे नीची पर नीचे वाली परत को क्या कहते हैं? Right answer option number A, क्षोभ मंडल कहते हैं। क्षोभ मंडल कहा जाता है सबसे निचले वाली परत को। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि वायुमंडल की सब आ, कितनी कुल कितनी परतें हैं? तो ग्यारह परतें हैं, इलेवन लेयर्स हैं। ठीक है, चलो सबका नाम याद रखना। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर बारह, दो देशांतरों के बीच कितने मिनट का अंतराल होता है? सही जवाब राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चार मिनट का अंतराल होता है। ये ग्लोब है तो इसमें दो तरह की रेखा, रेखाएं होती है, अक्षांश और एक है देशांतर। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है। चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तेरह, नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? क्वेश्चन नंबर तेरह, right answer option number D, Krishna नदी पर स्थित है नागार्जुन सागर परियोजना। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर चौदह देखेंगे, संसद का सदस्य बनने हेतु न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? ध्यान देना, संसद का पूछा हुआ है। राइट आंसर हो जाए ऑप्शन नंबर बी, न्यूनतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। लोकसभा का पूछ दे तो लोकसभा कितना होना चाहिए? 25 होना चाहिए। राज्यसभा का पूछ दे तो राज्यसभा का 30 होना चाहिए। तो लोकसभा राज्यसभा किसके अंग है? ये संसद के अंग है। इसलिए अगर संसद बोल दे बिना लोकसभा राज्यसभा बोले हुए तो न्यूनतम 25 ही रखना है। ठीक है, एक क्वेश्चन ये बोलता है कि पंचायत पंचायत समिति का मेंबर बनने के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए न्यूनतम? तो वो होता है बीस वर्ष। ये भी नोट कर लो। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह पंद्रह देखेंगे, समुद्र में समुद्र के जल के दिन में दो उतार चढ़ाव को क्या कहते हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Right answer option number A, ज्वार भाटा कहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सोलह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, किस बीमारी में आंख का पानी सूख जाता है? आंख से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, आपको बता रहा हूं, पहले इसका आंसर बताओ आप। राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी, जीरोफ्थैल्मिया, जिसके कारण क्या होता है, आंख का पानी सूख जाता है। मायोपिया क्या होता है और हाइपरो हाइपरमेट्रोपिया क्या होता है? देखो मायोपिया होता है निकट दृष्टि दोष और हाइपरमेट्रोपिया होता है दूरदृष्टि दोष। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि मनुष्य के आंख कितने मेगापिक्सल के होते हैं, बता दो। अच्छा, और एक क्वेश्चन ये बनता है कि मनुष्य के आंख का कौन सा भाग डोनेट किया जाता है, दान दिया जाता है, तो होता है कॉर्निया। मनुष्य की आंखें कितने मेगापिक्सल की होती हैं, सबको कमेंट करना नीचे। चलो अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर सत्रह, मनुष्य के शरीर में विटामिन ए कहाँ भंडारित होता है?
Right answer option number A, liver में यानी यकृत में भंडारित होता है। ठीक है, विटामिन ए का पता ही है, इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है? रेटिनॉल होता है, रेटिनॉल। ठीक है, एक क्वेश्चन ये पूछता है कि विटामिन की खोज किसने की थी? तो विटामिन की खोज फंक ने किया था, वैज्ञानिक फंक ने। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे, एडीबी का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? क्वेश्चन नंबर अठारह है, फटाफट बताना आपको, एडीबी का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मनीला में स्थित है। ठीक है, मनीला में स्थित है एडीबी का मुख्यालय। आगे बढ़ेंगे, उससे पहले सबको सब लाइक कर दो, वीडियो को लाइक कर दो फटाफट, तब आगे बढ़ा जाता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मनीला। ठीक है, चलो आगे बढ़ेंगे, लाइक कर दो सब। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने, चीन की सीमा कितने पड़ोसी देशों से लगती है? Right answer option number A, चौदह पड़ोसी देशों से लगती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस है, भूकंप की तरंगें जहां से उत्पन्न होती है उस पॉइंट को क्या कहा जाता है? Right answer option number C, English में फोकस बोलते हैं और हिंदी में भूकंप केंद्र बोला जाता है। ठीक है, अच्छा, भूकंप की तरंगे कौन से, भूकंप जो है किस तीव्रता की है, वो कौन से स्केल पे माप मापा जाता है? तो रिक्टर स्केल से मापा जाता है, ये भी नोट कर लो। ठीक है, रिक्टर स्केल पे अगर सेवन से ज़्यादा पॉइंट अगर डिनोट किया जाता है, नोट किया जाता है, तो समझना भूकंप ज़्यादा है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, डीआरडीओ दिवस कब मनाया जाता है? कब मनाया जाता है डीआरडीओ दिवस? क्वेश्चन नंबर 21 है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक, एक जनवरी को डीआरडीओ दिवस मनाया जाता है। ठीक है, डीआरडीओ का फुल फॉर्म पता है आप सभी को, defence research and development organisation. इसकी स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी सन उन्नीस सौ अंठावन में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। तो तीन चार पॉइंट है, आप सभी को पता होगा, याद रख लो। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 22 है, चीन पहुंचने वाला पहला यूरोपीय कौन था? पीडीएफ के लिए बार बार बोला जाता है, बहुत लोग क्वेश्चन करते हैं पीडीएफ कहाँ से मिलेगा, पीडीएफ कैसे मिलेगी। पीडीएफ के लिए आप चैनल ज्वाइन कर लो, आप व्हाट्सएप स्टडी ग्रुप ज्वाइन कर लो, या फिर टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन चेक करो, वहाँ पे मिल जाएगा।
Right answer option number C, Marco Polo. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस, टेबल माउंटेन किस देश में स्थित है? Right answer option number D, South Africa में स्थित है टेबल माउंटेन। क्वेश्चन नंबर चौबीस, किस संविधान संशोधन द्वारा संसद ने मतदान की आयु को कम करके 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया? क्वेश्चन नंबर चौबीस, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इकसठवां संविधान संशोधन के अंदर हुआ था ये, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संविधान संशोधन नंबर सिक्सटी फर्स्ट, ठीक है। अच्छा, और ये कौन से आर्टिकल को संशोधित किया गया था, ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो आर्टिकल 326 को संशोधित किया गया था, इसमें अमेंडमेंट की गई थी, सुधार करके ये जो है 21 से 18 वर्ष कर दिया गया था मतदान की उम्र। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 25 है, भूकंप की तरंगें जिस पॉइंट पर सबसे पहले महसूस होती है उस पॉइंट को क्या कहा जाता है? Right answer option number C, उपयुक्त दोनों। हिंदी इंग्लिश में बोलते हैं एपिसेंटर और हिंदी में बोला जाता है भूकंप अधिकेंद्र, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रीय आपातकाल के प्रावधान है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से तीन चार पॉइंट जरूर नोट कर लेना। Right answer option number C, अनुच्छेद 356, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहले देख लो, सॉरी यहाँ पे आर्टिकल 352 होगा, यहाँ पे अनुच्छेद तीन सौ बावन होगा। कौन से राष्ट्रीय आपातकाल की बात की गई है, ठीक है। तो एक मिनट, यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, आर्टिकल 352 जो है राष्ट्रीय आपातकाल यानी नेशनल इमरजेंसी के प्रावधान का है यहाँ पे, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीन तरह के आपातकाल हमारे देश में आ, उसका प्रावधान है। पहला जो है वो है राष्ट्रीय आपातकाल, जिसको मैंने बताया आर्टिकल 352 के अंतर्गत आता है। उसके बाद आता है राष्ट्रपति शासन, सेकंड वाला जो है वो है प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट्स का प्रेसिडेंट का जो है आपातकाल आता है, प्रेसिडेंशियल इमरजेंसी, वो है आर्टिकल 356 में। और तीसरा जो है तीसरा जो है वित्तीय यानी फाइनेंशियल फाइनेंशियल इमरजेंसी की बात कर लें तो इसका कौन से आर्टिकल में प्रावधान है, इसका आर्टिकल 360 में है, ठीक है। तो अगर सिर्फ इमरजेंसी का पूछ दे, आपातकाल का प्रावधान कौन से अनुच्छेद में है, सिर्फ इमरजेंसी बोल दे तो तीन सौ बावन से 360 के बीच में है, ऐसा उसको ऑप्शन देना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर पार्टिकुलर बोल दे तो ये तीनों चीज नोट कर लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारे संविधान हमारे देश में अभी तक कौन सा आपातकाल लागू नहीं हुआ है, सभी को पता है, वित्तीय आपातकाल अभी तक लागू नहीं हुआ है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 है, कार्बन के बाहरी कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं?
Right answer option number D, चार होते हैं। कार्बन के बाहरी कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन? चार होते हैं। ऐसे कार्बन का जो इलेक्ट्रॉनिक नंबर है, एटॉमिक नंबर है, वो छः होता है। कार्बन का छः होता है, लेकिन सबसे बाहरी कक्ष में कितने होते हैं इसके? चार होते हैं। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, नोट जरूर कर लेना। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 है, बर्डी और ईगल शब्द का संबंध किस खेल से है बता दो। बर्डी और ईगल शब्द का संबंध किस खेल से है? Right answer option number D, golf से है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार जीतने वाला पहले व्यक्ति कौन थे? Important question. Right answer option number C, Devika Rani. Dada Saheb Phalke पुरस्कार जीतने वाले सबसे पहले थे। ठीक है, कब जीते थे, इनको कब मिला था दादा साहब फाल्के पुरस्कार? 1970 में। 1970 में सबसे पहले मिला था। ठीक है, और सबसे पहले दादा साहब फाल्के पुरस्कार स्टार्ट कब किया गया था, ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो उन्नीस सौ उनहत्तर में स्टार्ट किया गया था, 1969 में। ये पॉइंट याद कर लो। और 1970 में देविका जी को मिला था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30 है, किस यंत्र द्वारा रेडियो एक्टिविटा मापी जाती है, यानी रेडियो एक्टिविटी मापी जाती है किस तत्व द्वारा? Right answer option number B, Geiger Muller counter द्वारा। ठीक है, अच्छा इसका ऐसा यूनिट क्या होता है? बेक्वेरल होता है। क्या होता है? बेक्वेरल। तो ये भी आपको याद होना चाहिए। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31 है, किस वैज्ञानिक ने बैटरी की खोज करी थी? Right answer option number A, Volta. इसलिए जो वोल्ट होता है, वोल्टेज का माप होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 32 आपके सामने, मनुष्य की सुनने की क्षमता कितनी होती है, यानी ऑडिबल वॉइस की रेंज, ऑडिबल रेंज पूछा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Right answer option number B, hertz से 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज जो है ये रेंज है, इसके अंदर हम लोग सुनने की क्षमता रखते हैं। इससे ज़्यादा लाउड नॉइज होता है, ठीक है, नॉइज पोल्यूशन, और इससे कम हम लोग सुन नहीं पाएंगे। चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 33 है, चुंबकीय प्रेरण क्षेत्र यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का एसआई यूनिट पूछा गया है यहाँ पे। जो लोग साइंस बैकग्राउंड से नहीं है उनके लिए थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन याद कर लो, बहुत ही अच्छा है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Right answer option number A, tesla. ठीक है, कभी कभी टेस्ला ना देके वेबर पर मीटर स्क्वायर भी दिए, दे दिया जाता है, तो ये भी सही है, वेबर पर मीटर स्क्वायर। ठीक है, डब्ल्यू बी इसका सिंबल है, per metre square, weber per metre square ही टेस्ला होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 34 है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अहम भूमिका निभाने वाले मंगल पांडे किस बटालियन के थे? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, मंगल पांडे ने कब शुरुआत की थी, आ, कौन से स्थान से शुरुआत किया था अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, तो ये तो सभी को पता है, लेकिन कौन से बटालियन से थे ये? Question number thirty four, right answer option number C, चौंतीसवीं native infantry. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बटालियन के थे वो। चलो अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, एफ ई के नाभिक में छब्बीस प्रोटॉन होते हैं, एफ ई टू प्लस, इसका मतलब है F E two plus ion में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, ये मैं आपको बताऊंगा, ध्यान से देखना पहले, ठीक है। सबसे पहले देखो एफ ई क्या है, एफ ई जो है यहाँ पे एटम है, क्या है ये? एटम है। जैसे ही कहीं एफ ई पे टू प्लस या वन प्लस या माइनस, किसी भी एटम पे प्लस या माइनस आता है, इसका मतलब समझना वो या तो इलेक्ट्रॉन लूज किया है, खो दिया है, या फिर इलेक्ट्रॉन उसको गेन किया है, यानी इलेक्ट्रॉन मिला है, ठीक है। अगर एटम पे अगर प्लस साइन है, इसका समझना इलेक्ट्रॉन का लॉस हुआ है। अगर एक प्लस है, इसका मतलब समझना कि इस एटम से एक इलेक्ट्रॉन माइनस हुआ है। अगर यहाँ पे दो प्लस हुआ है तो यहाँ से समझना दो इलेक्ट्रॉन माइनस हुआ है, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे एफ ई का कितना होता है, छब्बीस होते हैं, प्रोटॉनों की संख्या छब्बीस। और हम जानते हैं कि number of atom, atomic number जो होता है वो किसके बराबर होता है, वो इलेक्ट्रॉन के नंबर के बराबर होता है। और इलेक्ट्रॉन का नंबर किसके बराबर होता है, प्रोटॉन के नंबर के बराबर होता है। ये तो आपको क्लियर है, यानी छब्बीस प्रोटॉन है तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी छब्बीस ही होंगे। तो छब्बीस टू प्लस यहाँ पे है, इसका मतलब है कितने इलेक्ट्रॉन गए, दो गए, तो बच्चे कितने, चौबीस हो जाएंगे यहाँ पे। Right answer option number B. Clear है। अगर एफ ई टू माइनस होता यानी छब्बीस था और माइनस का मतलब क्या, इलेक्ट्रॉन और आ गए, यानी दो इलेक्ट्रॉन और ऐड हो जाते हैं तो ये अट्ठाईस हो जाता। क्लियर है। चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, विद्युत चालकता का मात्रक क्या होता है, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी का। बहुत ही शानदार question, right answer option number B, sorry right answer option number A होगा, यहाँ पे बी नहीं होगा, ए होगा। महो, महो क्या होता है, ये इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी का मात्रक होता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओम आप सभी को पता है ये रेजिस्टेंस का होता है, किसका, रेजिस्टेंस का होता है ओम, ओम, ठीक है, ओम्स लॉ आपने सुना होगा। और महो किसका होता है, विद्युत चालकता का होता है, यानी ओम का इनवर्स होता है, उल्टा होता है। चलो अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, मनुष्य के कानों में कितनी हड्डियां होती हैं, फटाफट बताना है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, छह। मनुष्य के कानों में कितनी हड्डियां होती हैं, छह हड्डियां होती हैं, ठीक है। चलो कौन कौन सी हड्डियां होती हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो कान में जो हड्डियां पाई जाती हैं वो होता है इनकस, मैलियस, स्टेपिस, ठीक है, और एक है स्टेपेडियस, स्टे स्टेपीडियस। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलो एक क्वेश्चन ये बोलता है कि मनुष्य की आ, मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो सबसे छोटी हड्डी स्टेपिस है, सबसे छोटी हड्डी स्टेपिस है, ठीक है। अच्छा, और सबसे छोटी मांसपेशी भी पूछा जाता है, सबसे छोटी पेशी कौन सी है? तो स्टेपेडियस है, स्टेपीडियस है। तो ये नोट कर लो, सबसे छोटी क्या होती है? ये पेशी होती है, सबसे छोटी पेशी। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 38। वीडियो पसंद आ रहा है ना तो वीडियो को लाइक जरूर करो, एक सेकंड लगेगा, हाथ बढ़ा के ऊपर लाइक कर दो जरूर, और वीडियो को अपने सारे दोस्तों का शेयर जरूर कर देना। और पीडीएफ लेने के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो या फिर व्हाट्सएप स्टडी ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। पृथ्वी के केंद्र पर, ये पृथ्वी है, ये पृथ्वी का केंद्र है, ये पृथ्वी का सबसे ऊपरी भाग है क्रस्ट, ये अंदर का भाग है। तो पृथ्वी के केंद्र पर गुरुत्व के कारण त्वरण का मान क्या होता है, ये पूछा गया है। तो केंद्र पे ये जीरो होता है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। केंद्र पे जीरो होता है, कैसे होता है? एक रिलेशन आपको याद रखना है, ये क्या है? Acceleration, acceleration due to gravity, G, small G, ठीक है। एक होता है capital G M one into M two divided by R square. R क्या है? Radius of earth, radius of earth. अब सपोज करो ये है अर्थ, ये है अर्थ का रेडियस, तो यहाँ पे रेडियस क्या है? जीरो है, क्योंकि सेंटर है, इसलिए जब ये जीरो हो जाएगा तो टोटल ये भी जीरो हो जाएगा। क्लियर है? तो ये आपको याद रखना पड़ेगा। अगर आपसे ये पूछ दे कि जी का मान, यानी पृथ्वी के केंद्र गुरुत्व के कारण जो त्वरण है, अगर जी का मान पृथ्वी का रेडियस बड़ा होता तो क्या होता और छोटा होता तो क्या होता, तो ध्यान देखना ये जी किसके संबंधित है? आर स्क्वायर, यानी विलोमानुपाती है। अगर रेडियस बड़ा होता, पृथ्वी का रेडियस बड़ा होता, पृथ्वी और बड़ा होता तो जी का मान छोटा होता, अगर पृथ्वी और छोटा होता तो जी का मान और बड़ा होता, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 39 है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते रहो। किसी तत्व का परमाणु क्रमांक 17 है तथा द्रव्यमान संख्या 36 है। सबसे पहले एटॉमिक नंबर मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना दिया हुआ है, ध्यान से देखो 17 दे दिया है, तथा द्रव्यमान यानी मास नंबर, तो मास नंबर मतलब क्या होता है? Number of neutron plus number of proton, कितना दिया हुआ है? 36 दिया हुआ है। हम जानते हैं कि number of neutron equal to number of electron, यानी कितने हैं? न्यूट्रॉन भी 17 है, प्रोटॉन यहाँ पे तब प्रोटॉन की वैल्यू निकालनी है, सॉरी न्यूट्रॉन की संख्या निकालनी है, तो 36 में से जब 17 घटा देंगे तो कितना आ जाएगा? 19 आ जाएगा, न्यूट्रॉन की संख्या 19। Right answer option number A, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन है, कम तापमान को मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है? सभी को पता होना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर चालीस है, कम तापमान को मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है? देखो कोई भी वीडियो छोड़ के नहीं जाओ, वीडियो खत्म होने वाली है तो शेयर जरूर कर दो इस वीडियो को, शेयर कर दो और वीडियो को लाइक करके ही जाना। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्रायोमीटर कहा जाता है कम तापमान को मापने वाले यंत्र। और बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा तापमान को, बहुत ज्यादा तापमान मतलब ज्यादा तापमान को मापने के लिए कौन सा यूज करते हैं? Pyrometer. Right answer option number B. ठीक है, इस क्वेश्चन का right answer option number A. और पायरोमीटर से कितना डिग्री माप सकते हैं? एबव थाउजेंड केल्विन, हजार केल्विन से भी ज्यादा टेम्परेचर को माप सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, अच्छा capital T, T degree C और केल्विन में क्या अंतर है? तो दो सौ तिहत्तर का अंतर है। सपोज करो आपका यहाँ पे तेईस डिग्री है, सी है, उसको केल्विन में चेंज करना है तो दो सौ तिहत्तर अगर ऐड कर देंगे तो केल्विन बन जाएगा, मतलब तीन सौ के उसका वैल्यू आ जाएगा। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है। तो ये था आज का वीडियो। आई होप वीडियो आपको पसंद आया। फटाफट सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो, वीडियो को लाइक और शेयर किए बगैर ना जाए, ये बहुत ही नाइंसाफी होती है अगर आप बिना लाइक किए चले जाते हो तो। लाइक शेयर जरूर किया करो। Thank you for watching the video till last. Class time note कर लो, शाम को चार बजे मैथ रीजनिंग क्लासेस होते हैं, रात को नौ बजे जीके जीएस का टेस्ट होता है। और व्हाट्सएप स्टडी ग्रुप ज्वाइन कर लो या फिर टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो आप पीडीएफ के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching the video.